हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का। सो, आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे डायरेक्ट टैक्स का जो पेपर है, ओल्ड सिलेबस का, CA final का, उसको डिस्कस करेंगे। काफ़ी क्विक डिस्कशन करेंगे क्योंकि जितने भी क्वेश्चंस थे डिस्क्रिप्टिव क्वेश्चन के, सारे के सारे हमारे पास्ट पेपर के एग्जाम पेपर से वहीं से आए हैं। मुझे ऐसा एक भी क्वेश्चन नहीं लगा जो न्यू हो इस पूरे आ, पेपर में। कुछ अमेंडमेंट्स थी जो आई है नहीं, जैसे हमारा 92 बी के अंदर जो हम सेकेंडरी एडजस्टमेंट करते हैं, वो जो अमेंडमेंट थी उसका क्वेश्चन आ रखा है। तो ऐसी कुछ अमेंडमेंट की सेक्शंस हैं उसका क्वेश्चन आ रखा है। बाकी डिविडेंड बोनस, डिविडेंड स्ट्रिपिंग वगैरह सब कुछ सेम आया है। और बात करें एमसीक्यू की, जो एमसीक्यूज थे वो थोड़े हार्ड थे, 50% एमसीक्यूज थे थोड़े हार्ड थे, बट 50% जो एमसीक्यूज थे वो हमारे आरटीपी और मॉक टेस्ट पेपर में जितने भी क्वेश्चंस दे रखे थे, अगर आप वो सॉल्व करके गए हो तो मैं बैट लगा सकता हूँ कि आपने जो 50% एमसीक्यूज होंगे वो आसानी से किए होंगे, ठीक है। और बाकी जो क्वेश्चंस थे वो भी कॉन्सेप्चुअल बेस्ड थे, ठीक है। तो बात करते हैं क्वेश्चन नंबर वन की। क्वेश्चन नंबर हमारा पीजीबीपी का क्वेश्चन था। ऐसे आपको कई क्वेश्चन मिल जाएंगे मॉड्यूल्स के अंदर, इंस्टीट्यूट के खुद के पीजीबीपी का जो पीएम है उसमें आपको ऐसे काफ़ी क्वेश्चंस मिल जाएंगे। सो जो पहला क्वेश्चन है वो काफ़ी ईजी था और इसके अंदर एक भी ऐसी कोई टिपिकल एडजस्टमेंट नहीं थी जो ना हो पाए किसी से, ठीक है। सो बेसिक चीज़ें पूछ रखी है, बस यहीं पे यहीं ध्यान रखना है। जो डेप्रिसिएशन है, जो तीन थ्री हंड्रेड लाख रुपीज़ का डेप्रिसिएशन है, ये फर्स्ट जून 2019 को नोटिफाइड बैकवर्ड एरिया पे लिया है। तो यहाँ पे जो हमें एडिशनल डेप्रिसिएशन मिलेगा वो 35% की रेट से मिलेगा और जो बाकी 250 है वो नॉर्मल से मिलेगा। तो वहाँ पे एडिशनल डेप्रिसिएशन की रेट क्या था 20, बट वो लेस देन 120 180 डेज से किया है तो वहाँ पर हमें डेप्रिसिएशन की रेट होगी वो 10% हो जाएगी, ठीक है। और बात करें जो सेकेंड हैंड मशीनरी, उस पर हमें एडिशनल टैक्स एडिशनल डेप्रिसिएशन नहीं मिलेगा। और बात करें हमें जो इन्वेस्टमेंट अलाउंस है वो 15% मिल जाएगा। सो यही चीज़ इसमें ध्यान रखनी है और बस ये क्वेश्चन आसानी से हो जाएगा। इसके अंदर कोई भी अमेंडेड 115 उसका कुछ भी नहीं लेना। सो इजी क्वेश्चन है। सेकंड क्वेश्चन बात करता है चैरिटेबल ट्रस्ट की। चैरिटेबल ट्रस्ट था, इसके अंदर दो तीन एडजस्टमेंट थी जो काफ़ी स्टूडेंट्स को करने में तकलीफ आई होगी टू ए के अंदर। मुझे भी आई दो तीन इसके अंदर एडजस्टमेंट को आ, समझने में। जैसे एक एडजस्टमेंट थी आ, ये वाली जो नाइन्थ एडजस्टमेंट है, excess of expenditure over previous income. तो इस एडजस्टमेंट का मुझे अभी तक ट्रीटमेंट नहीं पता, अगर आप लोगों को पता है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। और एक दूसरी एडजस्टमेंट थी ये आ, जो ये थी अपना donation given towards the corpus to a trust registered under section 1023। तो ये अगर सेम बिजनेस होता है तो अलाउ हो जाता है, सेम बिजनेस नहीं होता तो अलाउ नहीं होता, ठीक है, अगर ट्रस्ट का।
तो मुझे इन दोनों एडजस्टमेंट में थोड़ा डाउट है, तो आपको पता हो तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। बाकी एक क्वेश्चन ईजी था। क्वेश्चन नंबर बी की बात करें टू के बी पार्ट की, तो ये हमारा डी टी डबल ए से था, सेम टू सेम क्वेश्चन। आपने मॉड्यूल के अंदर सेम टू सेम क्वेश्चन, जो हाउस प्रॉपर्टी इनकम है टू फोर्टी, उसके अंदर म्यूनसिपल टैक्स टेन टेन थाउजेंड घटा देंगे और वन सिक्सटी वन उसकी थर्टी परसेंट का डिडक्शन ले लेंगे। ये जो चीज़ है सेम टू सेम हमारे बुक से आई है एग्जैक्ट, ठीक है, हर चीज़ वहीं से आई है। तो इसके अंदर जो नॉर्मल रेट आएगी वो सिक्सटीन परसेंट आएगी और बाकी जो रेटें हैं टेन वगैरह वो सब दोनों उससे कम है, इसलिए वो रिलीफ मिल जाएगी। बात करें क्वेश्चन नंबर थ्री के ए पार्ट की, तो ये हमारा टी डी एस से रिलेटेड था। फर्स्ट फर्स्ट जो है वो हमारा उसके अंदर उसको सैलरी नहीं मानेंगे, टिप्स सैलरी नहीं होती। सेकंड अपना जो एयरपोर्ट अथॉरिटी है उसके अंदर वन नाइन्टी फोर सी लगेगा, एक केस लॉ है सिंगापुर एयरलाइंस का। थर्ड की बात करें T P A, T P A professionals होता है, इनके अंदर टी डी एस कटेगा वन नाइन्टी फोर जे के अंदर। और जो फोर्थ है या ओवरसीज एजेंट, सो मैंने जो किया है इसके अंदर मैंने किया है कि ओवरसीज एजेंट को आ, उसको ट्रीट नहीं करते, उसके ऊपर टी डी एस नहीं कटता। बट अगर ये गलत है तो आप मुझे करेक्ट कर सकते हो कमेंट में। बात करें हम क्वेश्चन नंबर बी की, थर्ड के बी पार्ट की, तो ये एक काफ़ी आसान क्वेश्चन है एन आर टैक्सेशन का। एन आर टैक्सेशन जो बी बी की बुक है उसके अंदर एन आर टैक्स के अंदर ये चीज़ दे रखी है बी बी सर की। सो जो कंप्यूटेशन टैक्स लाइबिलिटी है उसको कंप्यूट करेंगे। कैसे करेंगे कंप्यूट? छः लाख और सिक्स लाख वन लाख और टेन थाउजेंड, इन पे हम ट्वेंटी परसेंट से टैक्स पे कर देंगे और जो बचा फिफ्टी थाउजेंड उस पर हम थर्टी परसेंट की रेट से टैक्स कर देंगे और सेस छोड़ देंगे। उसके बाद इनकम आर स्पेसिफाइड, हाँ उसके वो टी डी एस कटेगा और उसको फाइल रिटर्न करना है, हाँ फाइल रिटर्न करना है क्योंकि उसके इनकम के अंदर विनिंग प्राइस है फिफ्टी थाउजेंड का हॉर्स रेसेस से। तो ये काफ़ी इजी क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर फोर्थ की बात करें, फोर्थ के जो ये पार्ट है ये हमारे जो असेसमेंट प्रोसीजर के असेसमेंट प्रोसीजर जो है उसमें से डायरेक्ट सेम टू सेम जो भी हमारे लास्ट प्रीवियस अटेम्प्ट है उसमें आए उसमें उस उससे आ रखे हैं। मतलब एक वर्डिंग जो है वर्डिंग भी सेम है इसके अंदर। तो आप लोगों को अगर वो क्वेश्चंस कर लेते हो असेसमेंट प्रोसीजर के तो ऑलमोस्ट आप सिक्सटीन टू एटीन मार्क्स आराम से कवर कर लेते हो, ठीक है। क्वेश्चन नंबर जो बी है फोर्थ का, तो इसके अंदर हमें ये क्वेश्चन है जो आज से दो तीन अटेम्प्ट पहले सेम टू सेम आ रखा है, इसके अंदर उन्होंने वर्ड तक चेंज नहीं किया। जैसे एक फर्म सॉलिसिटर है जिसने यूके यूके से एक आदमी को हायर किया प्रोफेशनल को, उसको फाइव थाउजेंड पाउंड्स दे रहे हैं, तो वो फाइव थाउजेंड पाउंड्स पाउंड्स दे रहे हैं वो इंडिया इंडिया में टैक्सेबल होगा। क्यों? क्योंकि जो प्रोफेशन होता है वो बिजनेस के अंदर इंक्लूड होता है, ठीक है। और सेकंड जो है ये जर्मन कंपनी है, जो दो साल पहले क्वेश्चन, दो साल क्वेश्चन पेपर में जो क्वेश्चन आया था जर्मन कंपनी, वहाँ पे भी जर्मन कंपनी था, यहाँ पे भी जर्मन कंपनी, तो उन्होंने अभी तक वर्डिंग्स तक चेंज नहीं की है, सेम टू सेम चीज़ डाली है। सो अगर आपने वो क्वेश्चन देख रखे होंगे तो आपको ये क्वेश्चन कर रखा होगा। ये जो जर्मन कंपनी है इसके अंदर जो टेली कम्युनिकेशन वर्क है वो इंडिया में हो रहा है।
सॉरी इलेक्ट्रॉनिक वर्क है वो इंडिया में हो रहा है, तो इसके अंदर भी कनेक्शन है, जो उसका कंटेंशन है वो गलत है। और जो थर्ड पार्ट है वो भी डिबेंचर्स का जो इंटरेस्ट है उसको कैसे टैक्स करना है, तो वो भी आ गया होगा, सेंट्रल गवर्नमेंट अप्रूव्ड। तो इसके काफ़ी क्वेश्चंस हैं टेक्निकल नो how के। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की बात करें तो ये भी हमारा असेसमेंट प्रोसीजर के अंदर था कि अगर सर्च लग गया 132 के अंदर तो क्या डिपार्टमेंट उसके एक्सप्लेन मनी को होल्ड कर सकता है, तो हाँ कर सकता है। कितने दिन के लिए, 120 दिन कुछ रखा है, एक्सटेंशन है तो परमिशन चाहिए होगी। तो ये काफ़ी ईजी क्वेश्चन था। क्वेश्चन नंबर बी की बात करें तो ये 270 ए का अंडर रिपोर्टिंग का क्वेश्चन था। और Pratap filed application for immunity, तो ये भी क्वेश्चन आपने अगर पेनल्टी के सारे क्वेश्चंस पढ़े होंगे तो आपने ये क्वेश्चन आराम से कवर किया होगा। सिर्फ नाम चेंज है प्रदीप, बाकी वहाँ पे कोई और नाम लिखा है, तो आपने क्वेश्चन आराम से किए होंगे। अब क्वेश्चन नंबर बी की बात करें, ये है ट्रांसफर प्राइसिंग का क्वेश्चन। इसके अंदर एक अमेंडमेंट डाली उन्होंने, तो इसके अंदर जो हमारा इनकम अभी 150 करोड़ है और वो किसी को किसी से उसने किसी से लोन लिया है वो फॉरेन कंपनी से, आठ परसेंट की आठ परसेंट का इंटरेस्ट पे कर रहा है, और अगर वो किसी अनरिलेटेड पार्टी को दे रहा है तो उससे वो सिर्फ छः परसेंट का इंटरेस्ट ले रहा है, मतलब उससे रिलेटेड पार्टी उससे वो आठ परसेंट ले रहा है और जो अनरिलेटेड पार्टी उससे छः परसेंट ले रहा है, तो दो परसेंट ज़्यादा ले रहा है। तो ये दो परसेंट की जो इंटरेस्ट है उसको बढ़ा देंगे। बढ़ाएंगे कैसे, देखो five hundred, five hundred crore euros है, ठीक है, तो इन यूरोस को, आ, इन यूरोस पे इंटरेस्ट निकालेंगे एट परसेंट से और छः परसेंट से, दोनों का जो डिफरेंस आएगा वो आएगा टेन करोड़ रुपीज़, ठीक है। जो ten crore rupees, ten crore euros, ठीक है, उसको अपन इंडियन करेंसी में चेंज करेंगे और आ जाएगा eight fifty, sorry, five hundred euros, ten crore euros और एट फिफ्टी रेट है, तो हमारी टोटल जो एडजस्टमेंट होगा प्राइमरी एडजस्टमेंट, उसमें एट फिफ्टी करोड़ को ऐड करेंगे उसकी इनकम को, और सेकेंडरी एडजस्टमेंट होगा कि नहीं होगा, क्योंकि ये प्राइमरी एडजस्टमेंट्स एक करोड़ से ज़्यादा है और ये एडजस्टमेंट एक, जो 2020 में हुई है, जो हमारा उसके अंदर रूल है कि इससे पहले हो रखी है तो वो अलाउ नहीं होगी, तो सेकेंड एडजस्टमेंट हो गई यहाँ पे। और थर्ड क्वेश्चन दे रखा है कि अगर वो एडिशनल, एडिशनल टैक्स पेमेंट करने के लिए रेडी हो जाए तो उस पर रेट लगेगी अट्ठारह परसेंट प्लस बारह परसेंट प्लस फोर परसेंट, ठीक है। तो उसके हिसाब से हम टैक्स निकाल देंगे एडिशनल टैक्स लाइबिलिटी का। और एक ये सामान्य क्वेश्चन था, बस अगर आपने अमेंडमेंट कर रखा होगा तो ये क्वेश्चन आपने आराम से कर रखा होगा और ये सिक्स नंबर्स आपको आराम से मिल जाएंगे। एसोसिएट एंटरप्राइज क्यों होगी, क्योंकि उसने मोर देन उसका जो उसने मोर देन है, मतलब उसने जो लोन दिया है वो मोर देन उसकी एसेट्स की बुक वैल्यू का फिफ्टी परसेंट से ज़्यादा है, इसलिए वो एसोसिएट एंटरप्राइज होगी, और वो फॉरेन कंपनी है इसलिए वो इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन होगी। तो ये चीज़ एक्सप्लेन करनी थी क्वेश्चन में लिखने से पहले, अगर नहीं करी होगी तो कोई तकलीफ नहीं है, बट जनरली इंस्टीट्यूट जो हमें सजेस्टेड आंसर देती है उसके अंदर ये चीज़ें बता के रखती है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, इसके अंदर दो, एक, एक क्वेश्चन है, दो क्वेश्चन है थोड़े नए हैं, बाकी आसान क्वेश्चन था। क्वेश्चन फर्स्ट 245 आर, ये क्वेश्चन मैंने छोड़ा है, बट एडवांस अथॉरिटी रूल का है, डिस्क्राइब द प्रोसीजर, प्रोसीजर करना है कि रिसिप्ट ऑफ एप्लीकेशन क्या है। सो एडवांस अथॉरिटी के दो क्वेश्चन आ रखे हैं, एक एमसीक्यू में भी आ रखा था कि उसके अंदर उसकी लिमिट क्या है, और यहाँ पे भी एक क्वेश्चन आ रखा है। तो एडवांस अथॉरिटी के दो क्वेश्चन आगे अराउंड सात या आठ मार्क्स क्वेश्चन कवर किए उसने एडवांस रूलिंग ने। उसके बाद हम बात करें tax evasion, tax planning, tax management, ये क्वेश्चन है। और जो लास्ट है ये हमारा bonus stripping, sorry dividend stripping का क्वेश्चन है। सो, इसके अंदर आ, बहुत ही मतलब सारे क्वेश्चंस इंस्टीट्यूट के हमारे मॉड्यूल से या पास्ट पेपर के एग्जाम्स आए हैं। तो इंस्टीट्यूट ने ये जो डीटी का पेपर है काफ़ी ईजी बनाया for the old students. New का मैंने अभी तक देखा नहीं है, उसको भी मैं थोड़ी देर बाद एवोल्यूट करूँगा और यहाँ पे लाऊंगा। अगर आपको मेरा एवोल्यूशन अच्छा लगा हो so thank you so much. और इसी तरह मैं आईडीटी का भी एवोल्यूशन ले आऊँगा नेक्स्ट टाइम, नेक्स्ट पेपर जो दूंगा उसके बाद। So thank you so much for watching. और हम कॉस्टिंग के आगे कॉन्सेप्ट क्लासेस में कॉन्सेप्ट पढ़ने वाले हैं, उसकी वीडियोज़ में लाने वाला हूँ फ्यूचर में। Thank you so much for watching.